Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं क्लास 11th की जो आपकी इंग्लिश इलेक्टिव बुक है यानी woven words, उसका चैप्टर नंबर 5 pappachi's moth. तो अजीब सा नाम है ना, pappachi's moth. तो पहले इस टाइटल का मीनिंग समझते हैं कि क्या होता है, मॉथ क्या होता है। ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये जो स्पीशी है, एक छोटी सी तितली की स्पीशी है, इसको हम कहते हैं मॉथ। ये एक इंसेक्ट है, इसको कीड़ा बोलते हैं। पपाची, पपाची का मतलब होता है ग्रैंडफादर यानी दादाजी, और ममाची भी आएगी चैप्टर में, तो ममाची यानी ग्रैंड मदर। तो पपाची का मॉथ, पपाची ने एक मॉथ डिस्कवर किया था, उसके बारे में ये पूरा चैप्टर है। तो थीम समझ लेते हैं और एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि चैप्टर में है क्या। बेसिकली ये जो चैप्टर है वो पपाची के ऊपर है। पपाची ग्रैंडफादर है, उनकी वाइफ ममाची है। इन लोगों ने अपने ओरिजिनल नेम्स के ये निक नेम्स रख लिए हैं, पपाची, ममाची। क्यों? क्योंकि जो स्टोरी है ये इंडिपेंडेंस यानी आज़ादी के पहले की है, और उस वक्त लोग अपने जो नेम्स हैं वो थोड़े इंग्लिश टाइप के रख लेते थे ताकि ब्रिटिशर्स उनके नाम ईजीली प्रोनाउंस कर पाएँ। ओके, ये पपाची जो हैं, बिनान जॉन आइप इनका ओरिजिनल नेम था, और इनकी जो वाइफ है ममाची, इनका ओरिजिनल नेम था सोशम्मा। इनके दो बच्चे थे, एक था चाको और दूसरी अम्मू। ओके, अब जो पपाची है वो एक एंटोमोलॉजिस्ट थे, यानी a person who studies about insects, एक ऐसा इंसान जो कीट विशेष विशेषज्ञ होता है, कीड़े मकोड़ों के बारे में पढ़ता है। तो सडनली एक दिन जो ये पापाची है ये अपनी ड्रिंक, एक अल्कोहल ड्रिंक पी रहे थे और उसमें सडनली कोई मौत आके गिर गई। इन्होंने निकाला और उसको अपनी लैब में जहाँ पे वो जॉब करते थे वहाँ पे लेकर गए, पूसा इंस्टीट्यूट में इधर उधर लेके गए कि भाई देखो क्या है। तो वहाँ पे छः महीने तक उन्होंने वेट किया और फिर बोला ये तो कोई नॉर्मल स्पीशी की, नॉर्मल जाति की मौत है और पहले ये आ चुकी है। पपाची बहुत ज़्यादा दुखी हो गई कि अरे ठीक है भाई चलो। उसके बाद उनका रिटायरमेंट हो गया। रिटायरमेंट के बाद उनको 12 साल बाद पता चलता है कि पपाची ने जो वो मौत इंट्रोड्यूस किया था, जो डिस्कवर किया था, वो ओरिजिनल था, यानी इससे पहले कभी भी इस मौत के बारे में किसी ने नहीं पढ़ा था। और जब पपाची के मौत को, जब भी कोई इंसान किसी चीज़ की डिस्कवरी आविष्कार करता है, इन्वेंशन करता है, तो उस चीज़ को उस इंसान के नाम से जानते कि हाँ उस पर्टिकुलर इंसान ने ये चीज़ डिस्कवर करी थी। लेकिन पपाची को इस बात का बहुत दुख था कि उनके डिस्कवर करे हुए मौत को, इस इंसेक्ट को, उनका नाम नहीं दिया गया, जबकि उनके लो पोजीशन में कोई जो वहाँ डायरेक्टर काम करता था उसका नाम दे दिया गया, क्योंकि 12 साल हो चुके थे, पपाची कब के रिटायर हो चुके थे अपने वर्क प्लेस से और अब वो क्लेम भी नहीं कर सकते थे। इस वजह से बहुत फ्रस्ट्रेटेड रहते थे और अपनी वाइफ ममाची को बहुत मारते भी थे। ओके एंड सडनली एक दिन हार्ट अटैक से उनकी डेथ हो जाती है पापाची की, और फिर भी ममाची बहुत रोती है इतनी मार खाने के बाद भी। लेकिन उनकी जो बेटी होती है अम्मू, वो अपने बच्चों को बताती है कि ममाची को कोई लव नहीं था पापा जी से, लेकिन बस उनको हैबिट, एक आदत हो गई थी अपने हस्बैंड की, मार खाने की भी शायद आदत ही हो गई थी। और दुनिया में लोगों को सिर्फ आदत हो जाती है, लव एंड अफेक्शन एक दूसरे से एक पॉइंट के बाद कई बार ख़त्म हो जाता है, सिर्फ आदत रहती है अपने पार्टनर्स की या जिनके साथ हम रहते हैं। सो, बहुत छोटी सी और स्वीट सी स्टोरी है, आइए डिटेल में पढ़ते हैं। एंड उससे पहले हम ऑथर के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने ये पूरी चैप्टर लिखा है। Arundhati Roy, the picture which you could see on my left hand side, ये इस चैप्टर की कौन है, ऑथर है, इन्होंने लिखी है। 1961 में इनका बर्थ हुआ था। एंड आर्किटेक्ट बाय ट्रेनिंग, इन्होंने ट्रेनिंग ली है आर्किटेक्चरी में और ये एक आर्किटेक्ट हैं ट्रेनिंग में। Is a novelist and screen writer, और एक नॉवेलिस्ट भी हैं, यानी नॉवेल्स लिखती हैं और स्क्रीन राइटर भी हैं। इनकी जो फर्स्ट नॉवेल थी the God of Small Things, from which this extract has been selected, is a winner of the 1997 Booker Prize, a prestigious literary award. तो ये जो चैप्टर आज हम पढ़ने वाले हैं, ये एक बड़ा सा बड़ी सी नॉवेल है जिसका नाम है the God of Small Things. उसमें से छोटा सा पोर्शन निकाला गया और हम ये पढ़ रहे हैं। It's a just small part of this big book. और इस बुक को 1997 का बुकर प्राइज भी मिल चुका है, जो कि लिटरेरी अवार्ड है और बहुत प्रेस्टीजियस, बहुत रिस्पेक्टेड अवार्ड माना जाता है। Now she lives in New Delhi and is an activist. अब अरुंधति रॉय कहाँ रहती हैं? न्यू दिल्ली में रहती हैं और एक एक्टिविस्ट है। एक्टिविस्ट वो इंसान होता है जो पॉलिटिकली कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रहता है और वो सोसाइटी में कुछ पॉजिटिव चेंज लाने की हर बार कुछ ना कुछ कोशिश करता है और ये काफ़ी एक्टिव है इस चीज़ में। तो अभी ये एक्टिविस्ट है न्यू दिल्ली में। Okay, now let's start with the deep explanation of the chapter. Mamachi had started making pickles commercially soon after Papachi retired from government service in New Delhi and came to live in M&M. तो अब स्टोरी यहाँ से स्टार्ट हो रही है कि पपाची जो एंटोमोलॉजिस्ट जहाँ पे जॉब करते थे वहाँ से उनको क्या मिल गई है, रिटायरमेंट मिल गई, यानी वो रिटायर हो गए हैं। तो अब क्या करें भाई, घर में साधन क्या हुआ पैसे का? तो ममाची ने क्या स्टार्ट कर दिया, उनकी वाइफ ने पिकल्स का कमर्शियली स्टार्ट कर दिया, यानी अचार बनाने का जो बिजनेस है ममाची ने स्टार्ट करा दिया। और अब वो लोग कहाँ रहने आ गए हैं, एम एन एम में रहने आ गए हैं। ये एक जगह है केरला में।
The Kottayam Bible Society was having a fair and asked Mamachi to make some of her famous banana jam and tender mango pickle. अब एक बहुत बड़ी सोसाइटी थी वहाँ पे जिसका नाम था कोट्टयम बाइबल सोसाइटी। उनका कोई फेयर, कोई मेला लगने वाला था और उन्होंने ममाची को अचार का ऑर्डर दिया था कि आप अपना फेमस जो बनाना जैम और टेंडर मैंगो पिकल है, यानी जो कैरियों का, टेंडर यानी खट्टी कैरियों का जो ये अचार है, उसका ऑर्डर दिया था कि आप हमको बना के भेजो। It sold quickly and Mamachi found that she had no more orders than she could cope with. ये ऑर्डर बहुत जल्दी से बिक गया और ममाची ने जल्दी से जैसे नोटिस किया कि अब मेरे पास तो ऑर्डर्स आते ही जा रहे हैं और इतने ऑर्डर्स आ रहे हैं कि अब मैं कोप विथ नहीं हो पा रही हूँ, यानी ऑर्डर्स आ रहे हैं और मैं ऑर्डर्स फुलफिल नहीं कर पा रही हूँ, इतना काम आ गया था ममाची की इस डिलीशियस पिकल्स के ऑर्डर्स पे। Thrilled with her success, she decided to persist with the pickles and jam and soon found herself busy all year round. Persist का मतलब टू कंटिन्यू, यानी इसी को मैं कंटिन्यू करूँगी। तो अपनी सक्सेस से थ्रिल हो गई थी, काफ़ी वो एक्साइटेड हो गई थी और उन्होंने डिसाइड किया कि मैं <coughs> जो ये अचार और जैम बनाने का बिजनेस है इसी को ही कंटिन्यू करूँगी और इस वजह से वो साल भर बिजी रहती थी। Pappachi for his part was having trouble coping with the ignominy of retirement. अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे पपाची क्या है, रिटायर्ड है, उनके पास कोई काम वाम नहीं है, तो वो कोप अप नहीं कर पा रहे थे, यानी इस अपने रिटायरमेंट के बाद डील नहीं कर पा रहे थे कि मतलब लोगों के सामने उनको शर्म आ रही थी। इग्नोमिनी यानी पब्लिक शेम, पब्लिक के सामने शेम आना। तो ममा ममाची क्योंकि बहुत बिजनेस कर रही थी, उनके पास साल भर बहुत काम था, लेकिन पपाची इस पॉइंट ऑफ टाइम पे रिटायर हो गए थे, तो उनको बहुत शर्म आ रही थी कि मैं रिटायर हूँ, कोई काम नहीं, मेरी बीवी तो बढ़िया कमा रही है। तो इस चीज़ से वो कोप अप नहीं कर पा रहे थे, यानी इस चीज़ से वो डील नहीं कर पा रहे थे। He was 17 years older than Mamachi and realized with a shock that he was an old man when his wife was still in her prime. अब जो पपाची हैं वो ममाची से 17 साल बड़े थे, 17 इयर्स बड़े थे, और सून उन्होंने रियलाइज़ करना स्टार्ट किया कि अरे मैं तो बूढ़ा दिखने लगा हूँ, मेरी वाइफ तो अभी भी अपने प्राइम में यानी अभी भी जवान है, बहुत she is looking very young and pretty. तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं पपाची को अंदर ही अंदर खाती थी। Though Mamachi had conical corneas and was already practically blind, Pappachi would not help with the pickle making because he did not consider pickle making a suitable job for a high-ranking ex-government official. Conical corneas क्या होता है? An eye disease occurs when your cornea thins and bulges outward into a cone shape, causing blurred vision.
तो कॉनिकल कॉर्नियाज एक आंखों की बीमारी होती है इस तरीके से, जिसमें ये जो आगे की जो परत है ये बाहर की तरफ आ जाती है और पतली हो जाती है जो कॉर्निया है, और आपका ऐसा एक कॉनिकल शेप, कोन जैसा शेप बन जाता है, क्योंकि आंख का आगे का जो कॉर्निया होता है पतला होकर बाहर की तरफ उभर जाता है। और इससे क्या होता है, इससे आपकी जो विजन, जो नज़र होती है बहुत धुंधली हो जाती है, आपको क्लियरली नहीं दिखता। तो ममाची को ये कॉनिकल कॉर्नियाज हो गया था और वो प्रैक्टिकली ब्लाइंड थी, यानी उनको बहुत कम दिखता था, लेकिन फिर भी अचार वो बनाती थी। ये बात पता होने के बावजूद भी पपाची कभी भी अपनी वाइफ की हेल्प नहीं करते थे, क्योंकि उनको लगता था जब मैं जॉब करता था तो मैं तो बहुत हाई रैंकिंग एक्स गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का ऑफिशियल रह चुका हूँ मैं, और मैं ये सब अचार वचार नहीं बनाऊंगा अपनी वाइफ के साथ, मेरे को ये बहुत लो चीज़ें, लो ग्रेड टाइप की चीज़ें लगती। तो he used to never help his wife. He had always been a jealous man, so he greatly resented the attention his wife was suddenly getting. Resented का मतलब क्या होता है? फील बिटरनेस, अपने मन में कड़वाहट फील करना। तो जो पपाची है वो हमेशा से एक जलकुकड़े इंसान थे, जेलस मैन थे, और क्योंकि उनकी वाइफ को सडनली इतनी फेम, फेमस हो गई थी, उनके ऑर्डर्स इतने जा रहे थे अचार के, और हर कोई उनको बोल रहा था आपके अचार बहुत अच्छा है, और वो इतनी ज़्यादा अटेंशन मिल रहा था, इस वजह से बहुत वो उनके अंदर ना रिजेंटमेंट आ गई थी, यानी कड़वाहट आ गई थी कि मेरी वाइफ तो अभी भी इतनी यंग दिख रही है, अभी भी कमा रही है, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, मैं मेरे पास कोई जॉब नहीं है, मैं ओल्ड दिखने लगा हूँ। तो ये सारी चीज़ों की कड़वाहट उनके अंदर थी। He slouched around the compound in his immaculately tailored suits, weaving uh, sullen circles around mounds of red chilies and freshly powdered yellow turmeric, watching Mamachi supervise the buying, the weighing, the salting and drying of limes and tender mangoes. तो अब कंपाउंड यानी वो जगह बीचों बीच जहाँ पे क्या होता था <coughs> अचार की ढेरियाँ पड़ी रहती थी, आ, सूखने के लिए रहता था अचार, मिर्ची पाउडर सब मसाले रहते थे अचार के सामान। तो पापा जी वहाँ पे स्लाउच करते थे, यानी move in a lazy drooping way, यानी ऐसे ऐसे लेजी होके उधर इर्द गिर्द घूमते थे और देखते थे कि, और इमैटिकुलेटली यानी in a perfectly neat and clean manner. भले ही पापा जी रिटायर हो गए थे, लेकिन अब भी वो अपने टेलर्ड सूट्स, बहुत क्लीन अच्छे से प्रेस करे हुए सूट अभी भी पहनते थे हर टाइम, चाहे कितनी गर्मी हो, जैसे वो अपने जॉब के टाइम पहना करते थे। और वो क्या करते थे, वो कंपाउंड उस एरिया में जहाँ पे सभी मिर्ची विर्ची सब सूखने के लिए रहती थी अचार के लिए, वहाँ पे वो सब स्लाउच करते थे, यानी गोल गोल घूमते थे, चक्कर लगाते थे और देखते थे कि कैसे ममाची सुपरवाइज कर रही है, सब चीज़ों पे ध्यान दे रही है, उनके अंडर जो लोग काम करते हैं पिकल बनाने के बिजनेस में, वो कैसे खरीद रही है अचार के सामान, कैसे नाप तोल कर रही कि इतना वेट का डब्बा होना चाहिए अचार का, सॉल्टिंग कैसे नमक लगा रही है प्रॉपरली कि कैसे अचार में नमक ज़्यादा है, ड्राइंग कौन से अचार को सुखाने के लिए रखना है, लाइम्स यानी नींबू का अचार देख रही है, टेंडर मैंगोज यानी हरी केरियाँ जो होती हैं, सब चीज़ों को पापा जी बहुत अच्छे से देखते थे कि मम्मा जी कैसे पूरा मैनेज कर रही है।
Every night he beat her with a brass flower vase. अब क्योंकि पपाची के अंदर दो इनसिक्योरिटीज थी कि एक वो बूढ़े हो रहे हैं और दूसरे वो रिटायर हो गए, उनके पास कोई काम नहीं, तो उनको जेलेसी होती थी अपनी वाइफ से जो अब भी यंग दिख रही हो, जिसके पास बहुत काम है। तो वो इस बिटरनेस, इस कड़वाहट की वजह से ब्रास वेज यानी इस तरीके के फ्लावर वेज से हर रात अपनी वाइफ को मारते थे। The beatings weren't new, और ये जो मार पिटाई थी ये नई नहीं थी उनके लिए, कुछ सालों से पापाची इसी तरीके से अपनी वाइफ को मारते आ रहे थे ऐसे ब्रास वेज से। What was new was only the frequency with which they took place. नया सिर्फ क्या था, सिर्फ फ्रीक्वेंसी नहीं थी, यानी पहले थोड़ा कम मारते थे, अब ज़्यादा मारने लगे, बस यही फर्क था और कुछ नया नहीं था। One night Pappachi broke the bow of Mamachi's violin and threw it in the river. अब जो ममाची है वो बहुत अच्छी वायलिन प्लेयर थी, तो एक दिन गुस्से में आके पपाची ने ममाची के वायलिन का बो तोड़ दिया। ये वायलिन होता है, ये जो स्टिक होती है जिससे वायलिन बजाते हैं, इसको बोलते हैं बो। तो पापाची ने उनका ये बो तोड़ के रिवर में, नदी में फेंक दिया कि कोई ज़रूरत नहीं वायलिन वगैरह बजाने की। इतना ज़्यादा वो जेलस फील करते थे अपनी वाइफ से। Then Chacko came home for a summer vacation from Oxford. अब चाको कौन है? चाको बेटा है पपाची और मामाची का। वो कहाँ पढ़ता था? ऑक्सफोर्ड में पढ़ता था। ऑक्सफोर्ड कहाँ है? यूके में, यानी यूनाइटेड किंगडम में। फिर एक दिन उनका बेटा समर वेकेशंस में ऑक्सफोर्ड से घर पर आया गर्मियों की छुट्टियों में। He had grown to be a big man and was, और अब वो एक बहुत बड़ा आदमी बन गया है, बिग मैन हो गया है, काफ़ी famous. In those days strong, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी है। फ्रॉम रोइंग फ्रॉम बैलियल, और वो कहाँ से आया था? बैलियल से। बैलियल क्या है? और कॉलेज ऑफ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी <coughs> एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है जहाँ अंदर अलग अलग छोटे छोटे कॉलेजेस हैं। तो वहाँ पे जो बैलियल कॉलेज है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, वो वहाँ से आया था Chacko. A week after he arrived he found Pappachi beating Mamachi in the study. और जब पप-, अ, चाको को एक हफ्ता हो गया था घर आए हुए, तो उसने एक हफ्ते बाद देखा कि मेरे फादर मेरी मदर को यानी पपाची ममाची को मार रहे हैं स्टडी में, यानी कि स्टडी रूम जो था उनका। Chacko strode into the room, caught Pappachi's vase hand and twisted his around his back. Strode का मतलब क्या होता है? वॉक विद लॉन्ग स्टेप्स, जल्दी जल्दी लंबे लंबे स्टेप्स जब आप चलते हो तो उसको स्ट्रोड कहते हैं। तो पापा, तो जैसे ही देखा चाको ने कि मेरे फादर अपनी मदर को मार रहे हैं, वो स्टडी रूम में लंबे लंबे स्टेप्स जाके, अ, वॉक करके गया। उसने अपने फादर का हाथ जिसमें वो जो उन्होंने जिसमें वो फ्लावर वेज पकड़ा हुआ था, उस पूरे हाथ को ही पीछे जोर से घुमा के मोड़ दिया और बहुत ट्विस्ट कर दिया अपने फादर का हैंड। और क्या बोला? I never want this to happen again, he told his father ever. तो कहता है मैं नहीं चाहता कि ये चीज़ दोबारा फिर से हो, एवर यानी कभी नहीं हो, यानी तुम मेरी माँ को नहीं मारोगे।
For the rest of that day, Pappachi sat in the veranda and stared stonily out of the ornamental garden, ignoring the plates of food that Kochu Maria brought him. और उसके बाद पूरा दिन पापाची अपने घर का जो वरांडा होता है वहाँ पे बैठे रहे। एंड स्टोनीली, स्टोनीली का मतलब क्या होता है? विदाउट एनी इमोशन। तो उन्होंने बिना किसी इमोशन के ऐसे ही ऐसे वो सामने जो ऑर्नामेंटल गार्डन था, ऑर्नामेंटल का मतलब होता है डेकोरेटिव, उनके घर के सामने एक उनका घर का गार्डन था जो काफ़ी डेकोरेटिव रहता था, बस वहाँ पे ऐसे बैठे रहे स्टोनीली बिना किसी इमोशन के, चुपचाप बस उस डेकोरेटिव गार्डन को देखते रहे। और कोचू मारिया जो उनकी कौन थी, केयर टेकर थी घर की, वो क्या लेकर आई, जब खाना लेके आई तो उसको भी उन्होंने इग्नोर कर दिया, खाना नहीं खाया। Late at night, he went into the study and brought out his favorite mahogany rocking chair, who put it down in the middle of the driveway and smashed it into little bits with a plumber's monkey wrench. और बहुत देर रात जब उनका दिमाग बहुत ख़राब हो गया तो वो उसी स्टडी रूम में गए जहाँ उनकी महागनी चेयर थी। महागनी एक तरीके का पेड़ होता है, जिस एक वुड होता है जिससे ऐसे फर्नीचर बनता है। तो उन्होंने अपनी चेयर लेके आए बाहर ड्राइव वे, यानी जहाँ पे उनकी गाड़ियाँ पार्क होती थी वहाँ लेके आए, और प्लम्बर का मंकी रेंच यानी इस तरीके का जो औजार जो एक प्लम्बर यूज़ करता है, इससे उन्होंने पूरी चेयर को तोड़ तोड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में कर दिया गुस्से में। He left it there in the moonlight, a heap of varnished wicker and splintered wood. Varnished यानी कोई चीज़ जो ग्लॉसी होती है, जो चमकीली होती है। विकर का मतलब क्या होता है? Small twigs used to make furniture and basket. तो ये जो महागनी चेयर तोड़ी थी वो ग्लॉसी थी और विकर यानी छोटे छोटे लकड़ी के पीसेस से बनाई गई थी ये। तो बस जो पूरी टूटी फूटी चेयर थी पापाची ने वहीं मूनलाइट में यानी अंधेरे में वहीं छोड़ के आ गए और वहाँ पे हीप एक ढेरी इकट्ठा हो गई थी ऐसे ग्लॉसी वाले छोटे छोटे लकड़ी के पीसेस की, उस महागनी चेयर की। एंड स्प्लिंटर्ड वुड यानी पूरा लकड़ी वहाँ पे बिखरी हुई पड़ी रही। He never touched Mamachi again. और उस दिन के बाद से उन्होंने ममाची को कभी नहीं छुआ, यानी कभी नहीं मारा, कभी भी उन्होंने हाथ नहीं उठाया अपनी वाइफ पे। But he never spoke to her either as long as he lived. कभी मारा नहीं, लेकिन जब तक वो जिंदा थे तब तक उन्होंने अपनी वाइफ से कभी बात नहीं करी, नेवर। हाथ नहीं उठाया लेकिन मारा भी नहीं कभी, जब तक जिंदा थे तब तक एक शब्द उन्होंने अपनी वाइफ से बात नहीं करी। When he needed anything he used Kochu Maria और बेबी कोचामा एज इंटरमीडिएटरीज। जब भी उनको कुछ चाहिए रहता था अपनी वाइफ से तो वो कोचू मारिया से बोलते थे जो उनकी केयर टेकर थी, या बेबी कोचामा से बोलते थे। ये कौन थी? ये पापाची की सिस्टर थी।
तो अपनी बहन से और केयर टेकर से बोलते थे इंटरमीडिएटरीज, यानी इनको मिडिल मैन बना के रखा था, इनके थ्रू अपनी वाइफ से बात करते थे, डायरेक्टली कभी बात नहीं करते थे। In the evenings, when he knew visitors were expected, he would sit on the veranda and sew buttons that weren't missing on his shirts to create the impression that Mamachi neglected him. अब पपाची क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट लेवल, बिल्कुल टोटल सास बहू को ब-, बदनाम है, लेकिन यहाँ पपाची भी कम नहीं है। पापाची क्या करते थे, जब भी इवनिंग में, शाम के समय जब भी उनको लगता था कि कोई विजिटर्स, कोई गेस्ट घर पे आने वाले, तो उस वक्त अपनी शर्ट के बटन लेके सिउ यानी सिलाई कर, सिलाई विलाई करने बैठ जाते थे। और कौन से बटन जो कभी टूटे भी नहीं है, ज़बरदस्ती उनको सिलाई करते थे ताकि विजिटर्स और गेस्ट आए तो उनको लगे कि ममाची तो अपने पा-, हस्बैंड की को निगलेक्ट कर रही है, उसकी, अ, केयर नहीं कर रही है अपने हस्बैंड की, और बहुत बेकार लेडी है। ऐसा दिखाने के लिए वो ये सब हरकतें करते थे Pappachi. To some small degree he succeed in further corroding M N M's view of working wives. अब ये लोग कहाँ रहते थे? एम एन एम नाम की जगह पे रहते थे, जहाँ पे जो वर्किंग वाइफ्स थी, यानी जो लेडीज़ वर्किंग है, काम करती हैं, उनका व्यू उन लोगों के बा-, लोगों के माइंड में उन लोग लेडीज़ के बारे में व्यू अच्छा नहीं है कि भाई एम एन एम की औरतें जो काम कर रही हैं, जो वर्किंग है, वो अपने हस्बैंड की हेल्प नहीं करती, ना घर का ध्यान रखती हैं, टेक केयर नहीं करती। तो जो, अ, पापाची है वो कई हद तक सक्सेसफुल हो गए थे लोगों के सामने ये दर्शाने में कि मेरी बीवी तो वर्किंग है, पूरे टाइम अचार वचार बनाती है and she never helps me, अपने हस्बैंड की कोई हेल्प नहीं करती, ना उनकी टेक केयर करती है। तो इस तरीके की, अ, अ, गूफी हरकतें करने लग गए थे Pappachi. He bought the sky blue Plymouth from an old Englishman in Munnar. अब पापाची ने क्या किया? पापाची ने मुन्नार, मुन्नार क्या है? A hill station in Kerala, Kerala में एक हिल स्टेशन, एक पहाड़ी इलाका है, वहाँ से एक स्काई ब्लू कलर की प्लाईमाउथ खरीद ली एक ओल्ड इंग्लिश मैन से। इंडिपेंडेंस से पहले की कहानी है, तो ब्रिटिशर्स थे, तो उन्होंने मुन्नार नाम की जगह से एक पुराने इंग्लिश मैन से ब्लू कलर की प्लाईमाउथ ये कार खरीद ली थी पापा जी ने उस टाइम पर। He became familiar sight in M N M, coasting importantly down the narrow road in his white car, looking outwardly elegant but sweating freely inside his woolen suits. तो पापाची एम एन एम में बहुत ज़्यादा इस कार से घूमने लगे और काफ़ी फेमिलियर हो गए थे, काफ़ी जगहों को जानने लगे थे क्योंकि अब वो इस कार से घूमने लगे थे। कोस्टिंग क्या होता है, यूजुअली जब हम ढलान पे होते हैं तो लोग गाड़ी बंद कर देते हैं पेट्रोल बचाने के लिए और गाड़ी खुद चलती है। तो कई बार इस तरीके की कोस्टिंग भी करते थे नैरो रोड्स पे पापाची अपनी बड़ी सी कार में। जो अब पापाची बाहर से तो बहुत एलिगेंट लगते थे, ये कार बाहर से बड़ी बढ़िया एलिगेंट लगती थी, लेकिन क्योंकि पापाची रिटायरमेंट के बाद भी वो थ्री पीस कोट हमेशा पहने रहते थे, Sweating freely inside his woollen clothes. वो इस तरीके के वुलन क्लोथ्स जो पहनते थे, थ्री पीस सूट, उनके अंदर पूरे पसीने से भर जाते थे, लेकिन फिर भी उतारते नहीं थे, उनको तो हमेशा टिप टॉप रहना पसंद था। He wouldn't allow Mamachi or anyone else in the family to use it or even to sit in it. The Plymouth was Pappachi's revenge. अब ये जो कार थी प्लाईमाउथ, इसमें वो ना अपनी वाइफ ममाची को, ना अपने फैमिली मेम्बर के किसी भी मेंबर को ना टच करना तो दूर की बात, बैठ बैठना तो दूर की बात, टच भी नहीं करने देते थे। और ये जो प्लाईमाउथ है वो पपाची का रिवेंज था, यानी बदला था कि अपने बेटे से कि भाई तुमने मेरा हाथ ट्विस्ट किया, ये किया, तो मैं तुम्हारी माँ से कभी बात नहीं करूंगा, और देखो मैं तो कार में घूमूंगा और तुम लोगों को टच भी नहीं करने दूंगा अपनी कार को। तो एक तरीके से ये कार उनके लिए रिवेंज थी, बदला थी अपनी वाइफ और अपने बच्चों से। Pappachi had been an imperial entomologist at the Pusa Institute. अब स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है, बताते हैं कि पपाची रिटायरमेंट से पहले क्या करते थे, अब वो पढ़ेंगे। तो पपाची एक इंपीरियल एंटोमोलॉजिस्ट थे। इंपीरियल का मतलब क्या होता है? Belonging to a system of weighing and measuring. जो <coughs> जो इंसान नाप तौल करना, मेजर करने के सिस्टम में। और एंटोमोलॉजिस्ट मैंने आपको बता ही दिया था, a person who studies about insects. तो पपाची क्या थे? पपाची एक एंटोमोलॉजिस्ट थे जो कीट विशेषज्ञ जिसको हम कहते हैं, मॉथ्स के बारे में और इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ते थे। वो पूसा इंस्टीट्यूट, पूसा इंस्टीट्यूट दिल्ली के पास में एक इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर एक इंपीरियल एंटोमोलॉजिस्ट थे, यानी जो इन कीट जो इंसेक्ट्स होते हैं इनका वेट करते हैं, इनको मेजर करते हैं, इनका कितना वेट है, कितने ग्राम के, ऑल these things का ये काम था पापा जी का। After independence when the British left, his designation was changed from imperial entomologist to a joint director entomology. जब भारत को इंडिपेंडेंस मिली और ब्रिटिशर्स चले गए, तब वो इंपीरियल एंटोमोलॉजिस्ट से <coughs> उनका प्रमोशन हो गया और वो जॉइंट डायरेक्टर एंटोमोलो बन गए एंटोमोलॉजी के। The year he retired he has risen to a rank equivalent to a director. और जिस दिन पापा जी का रिटायरमेंट हो रही थी उस दिन पे वो जो डायरेक्टर की जो रैंक होती है उसी इक्वल रैंक पे वो थे और उस रैंक पे उनका रिटायरमेंट हुआ। तो बहुत अच्छी हाई रैंकिंग पोजीशन पे उनका रिटायरमेंट हुआ था। His life's greatest setback was not having had the moth that he had discovered named after him. Setback का मतलब क्या होता है? प्रॉब्लम या कोई डिफिकल्टी। तो पापा जी की लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही थी कि उन्होंने एक मॉथ, एक कीड़ा डिस्कवर किया था और बाद में इस कीड़े को बहुत अच्छा और नया माना गया, लेकिन इसको पापा जी का नाम नहीं दिया गया। और यही उनकी लाइफ की सबसे बड़ी दिक्कत थी कि मेरी डिस्कवर की गई चीज़ को मेरा नाम नहीं दिया गया।
अब बता रहे हैं कि कैसे उनको ये मॉथ मिली। It fell into his drink. It यानी कौन? यही मॉथ। मॉथ उड़ते उड़ते जो है पापा जी के ड्रिंक, जो अल्कोहल का जो शराब पी रहे थे उसकी ड्रिंक में गिर गई इवनिंग में, while he was sitting in the veranda for a rest house after a long day in the field. तो पूरा दिन फील्ड में उन्होंने बहुत काम किया और थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए वो वरांडा में बैठे थे और ये ड्रिंक पी रहे थे। उसी वक्त ये मॉथ आके उनके ड्रिंक में गिर गई। As he picked it out, he noticed its unusually dense dorsal tufts. Dorsal का मतलब क्या होता है? Upper side of an insect. जो तितली के ऊपर साइड, जो ऊपर के साइड होते हैं उसके पंख, उसको डोर्सल कहते हैं। और टफ्ट्स क्या होते हैं? अ कलेक्शन ऑफ हेयर। जो ऊपर से जो तितली का या जो मॉथ के ऊपर के जो पंख थे वो छोटे-छोटे बाल, छोटे-छोटे हेयर थे। तो टफ्ट्स यानी स्मॉल हेयरी स्ट्रक्चर, ऐसा कुछ था। तो जैसे ही पापाची ने उसको निकाला अपने ड्रिंक में से, उन्होंने देखा कि अजीब व गरीब जो उसके टफ्ट्स हैं वो काफ़ी डोर्सल है, मोटे हैं, थिक हैं। ऐसे पापाची ने पहले कभी नहीं देखे थे। He took a closer look, और बहुत ध्यान से उन्होंने पास से देखा उसे। With growing excitement he mounted it. वो बहुत एक्साइटेड हो गए, उन्होंने उसको निकाला उसमें से, measured it and next morning placed it in the sun for few hours for the alcohol to evaporate. और अगले दिन उन्होंने क्या किया, उसको बाहर धूप में रख दिया। क्यों धूप में रख दिया? क्योंकि वो अल्कोहल में गिर गई थी। अब उसको पूरा स्टडी करने के लिए वो अल्कोहल उसमें से निकलना ज़रूरी है। तो उन्होंने अगले दिन उसको धूप में रख दिया कुछ घंटों के लिए, ताकि वो अल्कोहल जो पूरी शराब चली गई है उसके अंदर वो पूरी इवेपोरेट हो जाए, यानी कि उड़ जाए, निकल जाए उसमें से। तो ये किया पापाची ने। Then he caught the first train back to Delhi. अब पूसा इंस्टीट्यूट तो दूर था दिल्ली से, थोड़ा सा पास ही है दिल्ली के, I mean but Delhi के थोड़ा बाहर है। <coughs> तो अगले ही दिन उन्होंने पहली ट्रेन ली और वापस वो दिल्ली गए। To taxonomic attention and he hoped fame. Taxonomic क्या होता है? A field of science concerned with organisms. Science के वो ग्रुप जो ऑर्गेनिजम्स और कीड़ों से रिलेटेड कुछ ना कुछ पढ़ाई करते हैं। तो उन्होंने सोचा कि मैं दिल्ली जाता हूँ और जो टैक्सोनॉमी के लोग हैं, it is a field of science, taxonomy के लोग हैं, उनको ये दिखाऊंगा कि देखो मुझे क्या नई चीज़ मिली है, तो मुझे अटेंशन मिलेगा और मुझे फेम मिलेगी, यानी मैं फेमस हो जाऊंगा। After six unbearable months of anxiety, to Pappachi's intense disappointment, he was told that his moth had finally been identified as a slightly unusual race of well-known species that belonged to the tropical family Lymantriidae. Lymantriidae का मतलब क्या होता है? A species of moth family. ये जो मॉथ है, कीड़े की जो फैमिली है, उसी की कोई जीव जंतु।
<coughs> अब छः महीने तक पापा जी ने जब ये मॉथ दिया टैक्सोनॉमी ग्रुप वालों को कि आप देखो कि मैंने क्या ढूंढा है, छः महीने तक वो रुके रहे। उस बीच में उनको इतनी एंजाइटी, इतनी वरी, इतनी टेंशन हुई कि पता नहीं क्या हुआ, पता नहीं क्या। और छः महीने बाद टैक्सोनॉमी वाले लोग उसके एक्सपेरिमेंट करके बोलते हैं पापा जी को कि ये कोई अलग से कोई नई चीज़ तुमने नहीं खोजी है, ये लिमेंट्रिडे नाम की मॉथ फैमिली होती है, ये उसी फैमिली का मॉथ है, उसी फैमिली का इंसेक्ट है, कुछ नया तुमने डिस्कवर नहीं किया है। पापा जी बहुत दुखी हो गए। और लिमेंट्रिडे जो होता है वो ये इस तरीके का होता है, इसके ऊपर आप देख सकते हो इसका हेयरी स्ट्रक्चर है। The real blow came after 12 years later when as a consequence of radical taxonomic reshuffle, lepidopterists decided that Pappachi's moth in fact a separate species and genus hitherto unknown to science. अब छः महीने तो ठीक है, लेकिन जो सबसे बड़ा ब्लास्ट हुआ, जो सबसे बड़ा दिमाग फटा पापा जी की लाइफ में, वो 12 साल बाद हुआ। 12 साल बाद जो ये टैक्सोनॉमी वाले लोग थे वो रीशफल हुए, यानी लोग चेंज हुए। तब लेपिडोप्टेरिस्ट्स यानी a person who studies about moths and butterflies, वो लोग जो मॉथ्स, ये छोटी छोटी तितलियां और बटरफ्लाइज, जो बड़ी बड़ी बटरफ्लाइज के बारे में पढ़ते हैं, उन्होंने बताया और उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके डिसाइड किया कि पापा जी ने जो 12 साल पहले मॉथ डिस्कवर करी थी वो कोई नॉर्मल सी मॉथ नहीं थी, वो बहुत जीनियस हिथर्डो है, अननोन टू साइंस, यानी अंटिल now, हिथर्डो मतलब अंटिल now, science को इसके बारे में पता ही नहीं था, ये कोई नई चीज़ थी, ये वाकई में कोई डिस्कवरी थी। सोचो 12 साल बाद उनको पता चला तो वो कितने नेक्स्ट लेवल शॉक में चले गए। By then of course Pappachi had retired and move to MNM. अब 12 साल हो चुके थे तब तक तो पापाची रिटायर भी हो गए थे और इधर एमएनएम में आ गए थे, दिल्ली से यहाँ पे आ गए थे। It was too late for him to assert his claim to the discovery. और अब वो क्लेम यानी वो ऐसा भी नहीं बोल सकते थे कि मेरा नाम दो या मेरे को पैसे दो इसके बदले क्योंकि मैंने डिस्कवरी करी, क्योंकि अब बहुत लेट हो गया था, 12 साल हो चुके थे। His moth was named after the acting director of the Department of the Entomology, a junior officer whom Pappachi had always disliked. तो वहाँ पे जब पापाची 12 साल पहले काम करते थे तो उनका कोई जूनियर ऑफिसर था जो अब 12 साल बाद काफ़ी बड़ी एक्टिंग डायरेक्टर बन गया है उस डिपार्टमेंट का। तो क्योंकि अब वो डायरेक्टर है तो उसी के नाम पर उस मॉथ का नाम दे दिया कि हाँ भाई इन्होंने ये मॉथ जो है डिस्कवर किया। और ये वही इंसान है जब 12 साल पहले भी पापा जी इसको कभी लाइक नहीं करते थे, नापसंद करते थे, और पापा जी के मॉथ को उसी डायरेक्टर के मॉथ का नाम दे दिया। तो ये पापा जी के लिए बहुत टेंशन और हार्ट ब्रेकिंग बात थी। In the years to come, even though he had been ill-humored long before he discovered the moth, Pappachi's moth was uh, held responsible for his black moods and sudden bouts of temper. Ill-humored का मतलब क्या होता है? Ill-humored का मतलब होता है badly make fun of someone.
जब किसी का बहुत बुरी तरीके से मजाक उड़ाया गया हो। बाउट्स का मतलब क्या होता है? स्मॉल इंस्टेंसेस ऑफ एंगर। कभी कभी थोड़ा सा गुस्सा आ गया, कभी ज़्यादा आ गया, मतलब थोड़े थोड़े देर में थोड़ी थोड़ा देर का गुस्सा। तो जैसे जैसे अब पापा जी को पता चला कि पापा जी को पता चला कि मेरा मौत को मेरा नाम नहीं दिया गया, तो उसके कुछ सालों बाद पापा जी का बहुत मजाक भी बड़ा बनाया गया था। उसके कई साल पहले, मौत के डिस्कवर होने के कई साल पहले, कई लोग उनके ही ऑफिस में उनका मजाक ऐसे ही उड़ाते रहते थे। और यही रीज़न है कि पापा जी का आज की डेट में जो ब्लैक मूड्स हैं, कभी भी मूड स्विंग हो जाता है, गुस्सा आ रहा है, अपनी वाइफ को मार रहे हैं, या सडन बाउट्स ऑफ टेम्पर, यानी सडनली उनका एंगर गुस्सा निकल निकल के आ रहा है, यही उसी का रीज़न है कि मौत के डिस्कवर होने के पहले उनका बहुत मजाक उड़ाया गया, मौत डिस्कवर होने के बाद उनके मौत को उन्हीं का नाम नहीं दिया गया। तो ये सब उनके मूड स्विंग्स के रीजंस हैं। Its pernicious ghost grey, furry and unusually dense dorsal tufts haunted every house that he ever lived in. Pernicious का मतलब क्या होता है? हैविंग अ हार्मफुल इफेक्ट। तो जो मॉथ जो डिस्कवर करी थी पापा जी ने, उसके घोस्ट ग्रे मतलब वो डेंजरस, उसके ग्रे कलर के जो उसकी बॉडी पे जो बाल थे, जो फर थे, और अनयूजुअल यानी पहले ना कभी देखी गए हुए जो डेंस डोर्सल डफ्ट्स टफ्ट्स यानी मोटे मोटे ऊपर की जो परत जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर से कवर्ड थी, ये सारी चीज़ें जैसे हॉन्ट करती थी, डराती थी पापा जी को बार बार। जिस भी घर में वो जाके रहते थे, उन्होंने कई घर चेंज किए, दिल्ली गए, फिर एम एन एम आए, इधर उधर जहाँ भी वो रहते थे उनको लगता था वैसी मौत उड़ रही है। तो उनको ऐसा लगता था कि ये भूत की तरह जैसे मेरे पीछे पड़ गई है, वो भूल ही नहीं पा रहे थे अपने इस डिस्कवरी के बारे में। It tormented him and his children and his children's children. Tormented का मतलब क्या होता है? मेंटल सफरिंग। इस चीज़ को लेके वो मेंटली पापा जी ने बहुत सफ़र किया, उनकी वजह से उनकी वाइफ ने, क्योंकि वो उनको मारते थे, उनके बच्चों ने सफ़र किया क्योंकि उन्होंने देखा कि अरे भाई हमारी माँ को मार रहे हैं हमारे फादर, इतने ज़्यादा मूड स्विंग्स हो रहे हैं। तो इस वजह से ये मेंटल सफरिंग्स पापा जी, उनके बच्चे और इनफैक्ट उनके बच्चों के जो बच्चे हैं उन्होंने भी ये सारी चीज़ें पापा जी की लाइफ में देखी, यानी पापा जी के पोते और पोतियों ने भी ये सारी चीज़ें देखी। Until the day he died, even in the stifling M&M heat, every single day Papaji wore a well-pressed three-piece suit and his gold pocket watch. तो until the day he died, यानी अपनी आखिरी सांस तक, जिस दिन वो मरे <coughs> उस दिन तक, स्टिफलिंग, स्टिफलिंग का मतलब very hot and suffocating, M N M जैसे शहर की इतनी गर्म, अ, मौसम में और इतनी धूप वाले मौसम में हर दिन पापा जी अपना अच्छे से प्रेस करा हुआ वो थ्री पीस सूट पहनते थे, जैसे वो अपने ऑफिस में अपने जॉब में पहना करते थे, और गोल्ड कलर के ऐसे पॉकेट वॉच रखते थे। ये सारी चीज़ें वो करते थे क्योंकि वो भूल ही नहीं पा रहे थे अपना वो टाइम और जब उन्होंने वो मॉथ डिस्कवर किया था।
On his dressing table next to his cologne and silver hairbrush, he kept a picture of himself as a young man with his hair slicked down, taken in a photographer's studio in Vienna, where he had done the 6-month diploma course that he had qualified him to apply for the post of imperial entomologist. Vienna क्या है? Capital of Austria. Austria country की कैपिटल है वियना। तो पापा जी के दिमाग में वो सब फ्लैशबैक की तरह चीज़ें ऐसे चलती थी। अपने ड्रेसिंग टेबल के पास में उनका एक छोटा सा कोलोग्न यानी इत्र रखा रहता था, वहाँ पे एक सिल्वर ब्रश भी रखा रहता था। ये सारी चीज़ें उन्होंने अपनी रखी हुई थी अपने ड्रेसिंग टेबल में, और उसी के साथ एक पिक्चर, एक फोटोग्राफ रखा हुआ था जब वो काफ़ी यंग मैन थे, उस ज़माने का उन्होंने फोटोग्राफ रखा हुआ था जब उनके हेयर स्लिक्ड डाउन इस तरीके से चिपके हुए रहते थे उस ज़माने के, वो फोटोग्राफ रखा हुआ था उन्होंने। और ये फोटोग्राफ कहाँ लिया गया था? वियना, वियना में एक फोटोग्राफर के स्टूडियो में उन्होंने क्लिक कराया था ये फोटोग्राफर। और ये तब की बात है जब वो वियना गए थे अपना 6 मंथ्स के लिए डिप्लोमा कोर्स करने, और जब उन्होंने ये कोर्स से क्वालिफाई किया तो उनको पूरी ट्रेनिंग मिल गई, तब जाके उन्होंने इंपीरियल एंटोमोलॉजिस्ट के लिए पोस्ट के लिए अप्लाई किया था और उनको ये जॉब मिली थी। तो ये सारी पुरानी बातें वो उनके दिमाग से निकल ही नहीं रही थी, जस्ट बिकॉज इस मॉथ की डिस्कवरी का नाम उनको नहीं मिला। It was during those few months they spent in Vienna that Mamachi took her first lessons in the violin. ये वियना का ही टाइम है जब ममाची भी उनको वहीं मिली थी, और ममाची वियना में क्या करती थी? वायलिन के लेसन्स लर्न करने आने, वायलिन सीखने आती थी। Lessons were abruptly discontinued when Mamachi's teacher Lonsky Tiefenthal made the mistake of telling Papachi that his wife was exceptionally talented and his opinion potentially concert class. तो वियना में जब वो लोग मिले थे, वहीं पे उनकी शादी भी हुई थी, तो वहाँ पर क्या हुआ था, ये ममाची जो है अपने टीचर लॉन्स की टिफेंथल से वायलिन सीखने आती थी, और बेचारे लॉन्स, लॉन्स की टिफेंथल को नहीं पता था पापा जी का नेचर, और उन्होंने उनके हस्बैंड को बताया, पापा जी को बताया कि आपकी वाइफ तो एक्सेप्शनली टैलेंटेड है, इनकी आवाज़ तो बहुत अच्छी है, ये म्यूज़िक तो बहुत अच्छा प्ले कर रही है, मेरे लिए तो ये बहुत एक्सेप्शनली टैलेंटेड लड़की है और कॉन्सर्ट क्लास है, यानी इसको तो कॉन्सर्ट म्यूज़िक शोज करने चाहिए, इस लेवल की ये मतलब टैलेंटेड लड़की है। और बस पापा जी के मन में वो जेलेसी वाली भावना फिर से आ गई और उन्होंने एब्रप्टली यानी सडनली ये वायलिन की जो क्लासेस है डिसकंटिन्यू कर ली, यानी बंद करवा दी अपनी वाइफ की। इसी वजह से जब पहले एक बार उन्होंने मारा था तो इस वायलिन का बो भी तोड़ दिया था, क्योंकि उनके मन में वो जेलेसी थी कि मेरी वाइफ वायलिन भी बहुत अच्छा बजाती है, right. Mamachi pasted in the family photograph album the clipping from the Indian Express that reported Pappachi's death. It said, अब ममाची का एक फैमिली एल्बम था जिसमें वो फैमिली की फ़ोटोग्राफ्स पेस्ट करती थी, यानी चिपकाती थी, और उसी में उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर की क्लिपिंग भी चिपकाई थी जिसमें ममाची की, जिसमें पापाची की डेथ की न्यूज़ आई थी। और उसमें क्या लिखा था? नोटेड एंटोमोलॉजिस्ट, यानी जाने माने एंटोमोलॉजिस्ट यानी कीट विशेषज्ञ Shri Binan Jahan John Ipe, son of late Reverend John Ipe of Eminem, popularly known as Punyan Kunju, suffered a massive heart attack and passed away at the Kottayam General Hospital last night. तो क्या न्यूज़ थी कि जाने माने एंटोमोलॉजिस्ट जिसका नाम श्री बिनान जॉन आइप है, जिसका नाम था पापाची, जो किसके बेटे थे? लेट, यानी उनकी भी डेथ हो गई उनके फादर की, जॉन आइप एमएनएम के, जिनको, जिनके फादर को लोग पॉपुलरली पुण्यन कुंजू के नाम से जानते थे। और जो पापाची उनको हार्ट अटैक आया और उन्होंने अपना दम तोड़ दिया कोट्टयम जनरल हॉस्पिटल में पिछली रात। और क्या लिखा था उसमें? He developed chest pains around 1:05 a.m. and was rushed to the hospital. उनको चेस्ट में उनके पेन होना स्टार्ट हुआ रात में एक बज के पाँच मिनट पर और फिर रश करके उनकी फैमिली वाले उनको हॉस्पिटल लेके गए। The end came at 2:45 a.m. और उनकी डेथ कब हुई? रात में पौने तीन बजे 2:45 a.m. पे। Shri Ipe had been keeping indifferent health since last 6 months. और पिछले 6 महीने से जो जॉन बिनान आइप हैं उनकी 6 महीने से तबीयत ठीक नहीं रहती थी, उनकी हेल्थ ठीक नहीं रह रही थी। He is survived by his wife Soshamma and 2 children. और उनके साथ उनकी डेथ के टाइम और पूरे इन 6 महीनों में कौन था? उनकी वाइफ सोशम्मा, यानी जिनका नाम था मम्माची, और उनके 2 बच्चे जिनका नाम था चाकू एंड अम्मू। तो ये न्यूज़ छपी थी जो ममाची ने अपने फैमिली एल्बम में वो क्लिपिंग न्यूज़ की चिपकाई थी। एट पपाचीज फ्यूनरल, जब पपाची का फ्यूनरल हो रहा था, जब लास्ट की वो सेरेमनीज हो रही थी, Mamachi cried and her contact lenses slid around in her eyes. Mamachi बहुत रोई, इतना रोई कि जो उनकी आंखों में लेंस लगे तो वो आंसुओं से फिसल के बाहर आ गए। Ammu told the twins that Mamachi was crying more because she was used to him than because she loved him. तो जो अम्मू पापाची और ममाची की बेटी है, उन्होंने अपनी, उनके 2 ट्विन बच्चे थे यानी 2 जुड़वा बच्चे थे, उनको ये बताया कि ममाची इतना ज़्यादा इसलिए रो रही है क्योंकि इसलिए नहीं रो रही कि वो पापाची को बहुत लव करती थी, इसलिए रो रही है because she was used to him, यानी ममाची को पापाची की आदत हो गई थी साथ रहने की, इसीलिए वो इतना रो रही कि अरे अब है नहीं। अंदर से वो लव नहीं करती थी, क्यों? क्योंकि वो बहुत मारते थे अपनी वाइफ को। She was used to having him slouching around the pickle factory and was used to being beaten from time to time. क्योंकि मामाची को आदत हो गई थी कि पिकल फैक्ट्री, अचार की फैक्ट्री में पापा जी आके वहाँ चक्कर लगाते थे, देखते थे सब कैसा काम हो रहा है, इन सब चीज़ों की मामाची को आदत हो गई थी और टाइम टू टाइम अपने हस्बैंड से मार खाने की उनको हैबिट हो गई थी, इसीलिए वो रो रही हैं। अदरवाइज उनको अंदर से पूछो तो अपने हस्बैंड से कोई प्यार नहीं है।
Ammu said that human beings were creatures of habit and it was amazing the kind of things they could get used to. तो अम्मू ने अपने बच्चों को बताया कि ह्यूमन बींग्स, जो हम इंसान हैं, हम ऐसे क्रीचर्स हैं कि जो अपने आदत से, अपनी हैबिट से मजबूर हैं और आप सोच नहीं सकते कि आपको किन अमेजिंग, किन अजीब अजीब चीज़ों की आदत लग सकती है। मम्मा जी को तो मार खाने की आदत लगी, आप सोच भी नहीं सकते लोगों को और किन किन चीज़ों की हैबिट लग जाती है। You only had to look around you, Ammu said, to see that beatings with brass vases were the least of them. तो अम्मी, अम्मू अपने बच्चों को बोलती है कि आपको सिर्फ अपने आसपास देखने की ज़रूरत है और तुम देखो कि लोगों को किन किन अजीबो गरीब चीज़ों की हैबिट लगी हुई है, आदत लगी हुई है। ये ब्रास वेजेस यानी कि ये फ्लावर पॉट जो ब्रास मेटल से बने हुए हैं, इनसे मार खाने, इनसे बीटिंग्स और मार खाने की जो आदत है ये तो बहुत लीस्ट ऑफ देम है, बहुत छोटी सी चीज़ है। आसपास देखो इन इंसानों को किन अजीब अजीब चीज़ों की आदत लगी हुई है। तो यहाँ पे हमारा Pappachi's moth is one of the most important symbols within the God of Small Things by Arundhati Roy. अब इस चैप्टर की ऑथर कौन है? अरुंधति रॉय हैं। उन्होंने एक नॉवेल लिखी थी जिसका नाम था the God of Small Things और इसी बड़ी सी नॉवेल जिसको बहुत प्राइज मिला है, एक प्रेस्टिजियस लिटरेरी अवार्ड मिल चुका है, इसी बुक में से एक छोटा सा पार्ट एज एन एक्सट्रैक्ट निकाला हुआ है और हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं pappachi's moth. The story begins talking about Mamachi. अब स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि पपाची और ममाची क्या है। पपाची का मतलब होता है ग्रैंडफादर, दादाजी, और ममाची का मतलब होता है ग्रैंड मदर। पपाची इस चैप्टर में एक मॉथ, एक कीड़ा डिस्कवर करते हैं जो कि मोरलेस बटरफ्लाई जैसा दिखता है और वो एक एंटोमोलॉजिस्ट है, यानी कि a person who studies about moths, यानी जो इंसेक्ट्स के बारे में, कीड़े मकोड़ों के बारे में पढ़ते हैं उन्हें हम एंटोमोलॉजिस्ट कहते हैं, या हिंदी में कहो तो कीट विशेषज्ञ। उन्हीं की वाइफ है ममाची और देखते हैं अब इनकी स्टोरी क्या है। तो स्टोरी ऐसे शुरू होती है about Mamachi who started her pickle business without Pappachi's help when he was alive. तो स्टोरी में एंड में पपाची की डेथ हो जाती है और जब स्टोरी स्टार्ट होती है तो ऐसे स्टार्ट होती है कि ममाची जो है उन्होंने अपना पिकल बिजनेस यानी कि अपना अचार और जैम बनाने का बिजनेस स्टार्ट किया था तब जब पपाची जिंदा थे और रिटायर हो गए थे अपने एंटोमोलॉजिस्ट वाले एंटोमोलॉजी के जॉब से, तो तब उन्होंने अचार बनाने का ही बिजनेस स्टार्ट किया था। He used to hit her every night with a brass vase और हर रात को जो पपाची है वो अपनी वाइफ ममाची को ब्रास वेज यानी इस ब्रास मेटल के फ्लावर पॉट से अपनी वाइफ को मारते थे। क्यों मारते थे? क्योंकि पपाची जो हैं अब रिटायर हो गए तो उनको सबके सामने शर्म आती कि अरे ये तो रिटायर हो गया है, और वो सत्रह साल बड़े थे अपनी वाइफ से, तो उनको लगता था मैं अभी ओल्ड हो रहा हूँ और मेरी वाइफ तो बहुत यंग हो रही है, मैं रिटायर हो गया हूँ, कमा नहीं रहा हूँ और ये तो उसका पिकल बिजनेस तो बहुत बढ़िया चल रहा है, कितना कमा रही है ये। तो अंदर ही अंदर जेलेसी होती थी उनको मामाची से, इसीलिए वो हर रात उनको मारते थे।
On one of the Chako's summer vacations, when he came home from Oxford, he threatened his father so that he never hits Mamachi again. अब एक दिन जो ममाची और पपाची का जो बेटा है चाको, वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से समर वेकेशंस गर्मियों में घर आया और उसने एक हफ्ते बाद देखा कि मेरे फादर तो मेरी मदर को बहुत मार रहे हैं, तो उसने अपने फादर का हाथ ट्विस्ट कर दिया, मरोड़ दिया और बोला कि आज के बाद ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। और उस दिन से लेके आज तक पापाची ने ममाची को कभी नहीं मारा, मारा नहीं, लेकिन उनसे तब तक कभी बात भी नहीं करी जब तक वो जिंदा थे। तो उन्होंने अपनी पूरी लास्ट की लाइफ ऐसे ही निकाली अपनी वाइफ से बिना बात करे हुए। For a sense of pride, Pappachi purchased the Plymouth and did not let anyone else drive it. अब पपाची को अंदर ही अंदर गुस्सा था कि मेरे बेटे ने मुझे मेरा हाथ मरोड़ दिया, मैं मार नहीं पा रहा हूँ अपनी वाइफ से। तो रिवेंज लेने के लिए, यानी कि बदला लेने के लिए सबसे, और प्राइड यानी अपने घमंड से चूर होके उन्होंने एक प्लाईमाउथ कार खरीद ली। ये कार है स्काई ब्लू कलर की, एक प्लाईमाउथ कार खरीद ली थी और उसमें पूरा दिन घूमते रहते थे अपना थ्री पीस सूट पहन के। क्यों सूट पहन के? क्योंकि अब तो वो रिटायर हो गए थे, अब तो पहनने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी उनके दिमाग में वही था कि मैं तो बहुत हाई रैंकिंग जॉब में था, मैं तो थ्री पीस सूट पहन के घूमूंगा, भले ही मैं अंदर पूरा स्वेटिंग में हो जाऊँ यानी पसीना आ जाए। और क्योंकि रिवेंज लिया था कार के बदले, तो वो किसी को ना अपनी कार में ना बैठने देते थे, ना अपनी कार को टच भी नहीं करने देते थे। He was an imperial entomologist at the Pusa Institute in Delhi. तो दिल्ली में जो पूसा इंस्टीट्यूट है वहाँ पे वो कौन थे? एक इम्पीरियल एंटोमोलॉजिस्ट थे, यानी एक एंटोमोलॉजिस्ट यानी कीट विशेषज्ञ, जो इंसान इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ता है। और इम्पीरियल स्टेज पे थे, यानी कि जो इंसेक्ट्स को मेजर करते हैं, उनका वेट निकालते हैं कि कितने ग्राम का ये इंसेक्ट है, उस लेवल पे ये एंटोमोलॉजिस्ट थे वहाँ पे। And he highly regretted that the moth he had discovered was was not named after him. और सडनली एक दिन जब जो पपाची हैं वो अल्कोहल पी रहे थे और शाम में बैठे बैठे एक मॉथ, एक छोटी सी तितली जैसा कीड़ा उनके ड्रिंक में आके गिर गया। जब उन्होंने उसको निकाला तो उन्होंने थोड़ी देर धूप में रख दिया कि भाई चलो इसमें से पूरा अल्कोहल इवेपोरेट हो जाए, तब मैं इसको मेजर करूँगा और वेट करूँगा। और जब उन्होंने टैक्सोनॉमी यानी एक ब्रांच ऑफ साइंस होती है उनको जाके दिया कि भाई देखो मैंने कोई चीज़ ढूंढी है, तो छः महीने पापा जी को वेट करवाने के बाद उन्होंने पापा जी को कहा कि ये कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी मॉथ नहीं है जो आपने डिस्कवर करी है, तो नॉर्मली मॉथ है जो इधर उधर घूमती रहती है, तो कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं था। लेकिन बारह साल बाद, तब तक पापा जी कब के रिटायर भी हो चुके थे, तब जब नई टैक्सोनॉमी का जो रीशफल हुआ था, यानी जो ब्रांच ऑफ साइंस थी टैक्सोनॉमी, जिन्होंने कहा था पापा जी को कि ये कुछ नया नहीं है इस मॉथ में, जब वो रीशफल हुए यानी कि उसके जब उसके मेंबर्स चेंज हुए बारह साल बाद, उन्होंने फिर से एक्सपेरिमेंट किया उस मॉथ का, तो बोला नहीं ये तो कोई डिफरेंट अनयूजुअल मॉथ है जो डिस्कवर हुई है, ऐसी इस दुनिया में कहीं नहीं पहले मिली गई है। और उस वक्त क्योंकि बहुत साल हो चुके थे, बारह साल हो गए थे पापा जी को रिटायर हुए, तो जो उनकी डिस्कवरी थी, जो उन्होंने चीज़ ढूंढ निकाली थी, इस डिस्कवरी को उनका क्रेडिट, उनका नाम नहीं दिया गया कि भाई पापाची का मॉथ है, जबकि जो उस वक्त डायरेक्टर था उस वक्त उधर कंपनी में, बस उन्होंने उसी को नाम दे दिया कि हाँ भाई इस पर्सन ने इस मॉथ को ढूंढ निकाला। तो इस बात को लेके पापा जी बहुत ज़्यादा सैड हो गए और कहीं ना कहीं डिप्रेशन में चले गए। It flew into his drink on one day and he noticed the uncommon appearance and took it to the institute. वही चीज़ की ड्रिंक में उनकी गिर गई थी और वो इंस्टीट्यूट लेकर गए थे कि भाई एक्सपेरिमेंट करो। It was found to be the variant of common species and 12 years later was distinguished as a different species and Papaji got no acknowledgement. भाई 12 साल बाद उनको पता चला कि ये तो बहुत कोई डिफरेंट स्पीशी है, लेकिन पापा जी को इसके लिए कोई एक्नॉलेजमेंट, कोई क्रेडिट नहीं मिला गया कि आपने इतनी नई चीज़ ढूंढ निकाली है। डिस्पाइट बीइंग इट्स डिस्कवरर, जबकि डिस्कवरर कौन था उस मॉथ के, पापाची थे, लेकिन उनको कोई क्रेडिट, कोई नाम नहीं मिला और 12 साल निकल गए तो, तो उन्होंने कोई क्लेम भी नहीं किया। This made Papaji unpleasant and gave him temper issues until he died of a heart attack. और इस वजह से पापा जी को हमेशा टेम्पर इश्यूज होते थे, यानी बात बात पे गुस्सा आता था, अपनी वाइफ को मारते थे, रिवेंज लेने की कोशिश करते थे एक कार के थ्रू। कभी मामाची वायलिन बहुत अच्छा बजाती थी तो उनकी वायलिन का बो तोड़ देते थे। ऑल these things वो करते रहते थे और तब तक करते रहे जब तक आखिरी में उनकी हार्ट अटैक से डेथ ना हो गई। So this was all about in this chapter. Now let's study some important question and answers. <coughs> Question 1. Comment on the relationship shared by Mamachi and Papachi. अब ममाची और पापाची के बीच में कैसा रिलेशन था वो बताइए कि किस तरीके का दोनों वाइफ हस्बैंड का रिलेशनशिप था। तो Papachi and Mamachi had a gap of 17 years. A retired high rank officer, Papachi was always jealous of Mamachi's talent and of the attention she received. अब पापाची ममाची से 17 साल बड़े थे, तो उनको हमेशा ऐसा लगता था मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, मैं रिटायर हो गया हूँ और ममाची अभी भी यंग है, पिकल का इतना बिजनेस कर रही है, इतने पैसे कमा रही है। तो वो हमेशा अपनी वाइफ से जेलस रहते थे, जिसका उनको हमेशा अटेंशन मिलता रहता था कि खामखा सब इसको इतने अटेंशन दे रहे हैं। Whether it was pickle making or her violin classes in Vienna, Papachi was always jealous of her. Papachi अपनी वाइफ से इसलिए जेलस रहते थे क्योंकि वो पिकल यानी अचार बनाने का बिजनेस करती थी और वाई और वियना नाम की जगह में, जो कि ऑस्ट्रिया कंट्री की कैपिटल है, वहाँ पे एक्स्ट्राऑर्डिनरी वायलिन बजाती थी। और उनके वायलिन टीचर ने उनके हस्बैंड से ये भी कहा था पापाची से कि ये तो कॉन्सर्ट क्लास है, यानी इनको तो बड़े-बड़े म्यूजिक शोज करने चाहिए। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं पापाची को जेलस फील कराती थी अपनी वाइफ से। Mamachi was more used to Papachi and was not exactly in love of with him. अब जो ममाची है वो पापाची से कोई एज सच कोई प्यार नहीं करती है, लेकिन कहीं ना कहीं यूज टू हो गई है अपने हस्बैंड की, यानी इतने साल हो गए शादी को साथ रहते रहते उनको आदत, एक हैबिट हो गई अपने हस्बैंड की, तो वो उनके हस्बैंड उनके लिए एक महज आदत है, कोई प्यार नहीं है as such. Papachi used to beat him with a brass vases and still Mamachi could not let go of him.
पापाची हर रात अपनी वाइफ को ब्रास वेस यानी कि ऐसे ब्रास मेटल के फ्लावर वेस से मारते थे, लेकिन तब भी वो उनको अपनी लाइफ से नहीं जाने दे सकती थी क्योंकि कहीं ना कहीं उनको मार खाने की भी अब आदत हो गई थी। She wept bitterly on his funeral not because the man she had loved was gone but because he will not be around her any more. Wept यानी क्राइड। जब पापाची की हार्ट अटैक से डेथ हो गई और उनके फ्यूनरल पे ममाची बहुत वेप्ट हुई, यानी बहुत क्राई किया, बहुत रोई। इसीलिए नहीं रोई कि जिस इंसान से वो इतना ज़्यादा प्यार करती हैं वो चले गया, उनका हस्बैंड चला गया, नहीं, बस अब वो उनको आसपास नहीं दिखेगा क्योंकि अब उनको आदत है पापाची की इतने साल साथ रहने की, तो वो दिखेगा नहीं, तो एक हैबिट हो गई है। तो इनके बीच का रिलेशनशिप ऐसा ही था, वो जेलस था और उसको अपने हस्बैंड की आदत हो गई थी। ऐसे ही चला उनका रिलेशनशिप एंड तक। Next, how does Mammachi stand out as an independent and resilient woman in the text? हमने जो टेक्स्ट ही चैप्टर पढ़ा है तो हमने इसमें पढ़ा कि जो ममाची है वो एक बहुत इंडिपेंडेंट वुमन है और बहुत रेजिलिएंट है, यानी काफ़ी स्ट्रॉन्ग वुमन दिखाई गई कि अपने पैरों पे खड़ी हुई है। ये क्या हमने पढ़ा जो हमें पता चला? तो Mammachi was a woman who always discouraged by her egoistic husband. Mammachi एक ऐसी औरत थी जिसको उसके ईगोस्टिक घमंडी पति ने हमेशा डिस्करेज किया, यानी तुम बेकार हो, उससे हमेशा जेलस फील हो, कभी मोटिवेट नहीं किया अपनी वाइफ को। He never supported her and was jealous of her talent and any sort of attention she received. उसने अपनी वाइफ को कभी भी सपोर्ट नहीं किया, हमेशा अपनी वाइफ से जेलस रहता था। क्यों? क्योंकि उसकी वाइफ को अगर कोई भी अटेंशन देता था तो उसको जलन होती थी कि मेरी वाइफ को इतना अटेंशन मिल रहा है, वो तो इतनी सुंदर दिख रही है, मैं बूढ़ा दिख रहा हूँ। Probably it was so because of the frustration pent up inside his heart for not receiving the deserved fame of his discovery of the moth, he wished to be named after him. तो ये सब क्यों जेलेसी वगैरह थी? क्योंकि पापा जी ने एक मॉथ डिस्कवर किया था जिसका नाम उनको नहीं दिया गया और ये सारी फ्रस्ट्रेशन उनकी अपनी वाइफ पे निकली। However, her pickle recipe was a famous one and she was called by the Kottayam Bible Society to make some of her famous banana jam and tender mango pickle for an upcoming fair. लेकिन मम्मा जी बहुत स्ट्रांग रही, उन्होंने अपना पिकल का जो ये अचार बनाने की रेसिपी है इतनी फेमस हो गई कि एक बड़ी सोसाइटी थी वहाँ पे, एम एन एम जिस जगह में वो लोग रहते थे केरला में, वहाँ पे कोट्टयम बाइबल सोसाइटी थी, उनका एक फेयर, एक मेला लगने वाला था जिसके लिए उन्होंने ममाची को ऑर्डर दिया था कि आप अपनी फेमस बनाना से बनने वाली जैम और टेंडो, टेंडर मैंगो पिकल यानी कैरियों का अचार का ऑर्डर दिया। वो पूरा बिक गया एक साथ। ये सब ममाची ने किया, वो भी तब जब उनकी आंखों में ब्लर विजन था, यानी उनको कॉनिकल कॉर्नियाज नाम की बीमारी थी जिसमें उनको क्लियरली नहीं दिखता था, बहुत ब्लर दिखता था और उनको उनके हस्बैंड कभी हेल्प नहीं की बनाने में। ये तब था, तो दिखता है कि कितनी स्ट्रांग है वो।
It sold quickly and received more orders than she could cope up. ये जो भी उन्होंने बनाया था ये बहुत जल्दी बिक गया था और देखते ही देखते उनको इतने ऑर्डर्स आने लगे कि वो उनकी उनकी डिलीवरी नहीं कर पाती थी, इतने ऑर्डर्स आते थे मामा को, मामाची को। Gradually she set up a pickle factory and made a success of it. और फाइनली उन्होंने एक पिकल फैक्ट्री, एक अचार बनाने की फैक्ट्री ओपन करी और वो बहुत सक्सेसफुल रही। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ममाची बहुत इंडिपेंडेंट थी और बहुत स्ट्रॉन्ग वुमेन थी इस पूरी टेक्स्ट में आने पूरे चैप्टर में। Next question, why does John Ipe consider retirement to be a dishonour? जो जॉन आइप हैं, अब पापाची और ममाची ये इनके बदले हुए नाम हैं। जो रियल नेम है पापाची का वो है बेनान जॉन आइप और जो ममाची का रियल नेम है वो है सोशम्मा। अब इन लोगों ने अपने नाम इसलिए चेंज करे थे क्योंकि जो स्टोरी है वो इंडिपेंडेंस के पहले की है, तो ब्रिटिशर्स इनके नाम नहीं ले पाते थे, तो इजी नाम रख दिया इन्होंने पप्पाची ममाची, ताकि वो लोग प्रोनाउंस कर पाए। तो जो जॉन आइप है ये कौन है? ये पपाची ही है, ठीक है, ओके। तो जो ये जॉन आइप है यानी जो पपाची है, वो रिटायरमेंट को इतना डिसऑनर क्यों समझते हैं, यानी डिसरिस्पेक्ट क्यों समझते हैं कि मेरी कि मैं रिटायर हो गया हूँ तो मेरे मैं बहुत डिसऑनर हो गया हूँ, मुझे लोगों के सामने शर्म आती है, मेरी डिसरिस्पेक्ट हो गई कि मैं रिटायर हो गया हूँ। वो रिटायरमेंट को शर्मनाक क्यों महसूस कर रहे हैं? तो बेनान जॉन आइप जो कि पापाची ही हैं, got retired from the post of joint director entomology. वो जॉइंट डायरेक्टर एंटोमोलॉजी थी, उनको उस पोस्ट से रिटायरमेंट मिली। He was proud of being a high ranking government officer, और वो बहुत बड़े हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिसर थे जिसके लिए वो काफ़ी प्राउड फील करते थे अपने बारे में। However now retired he was finding it difficult to cope with the public shame of retirement. अब क्योंकि उनकी उम्र हो गई, उनकी रिटायरमेंट हो गई, तो वो पब्लिक शेम ऑफ रिटायरमेंट से कोप नहीं कर पा रहे थे, यानी डील नहीं कर पा रहे थे। उनको लग रहा था पब्लिक को ऐसा दिख रहा है कि रिटायरमेंट रिटायर हो गया है, बुढ़ा हो गया है, इसकी वाइफ अभी भी यंग है, अभी भी कमा रही है, तो ये सब उनको बहुत शर्मनाक, शेमफुल लगता था। He was 17 years older than Mamachi and realized with a shock that he was an old man when his wife was still in her prime. वो अपनी वाइफ से सत्रह साल बड़े थे और उनको अभी शर्म आने लगी, ये रियलाइज हुआ उनको कि अरे मैं तो बूढ़ा दिख रहा हूँ, ये अभी भी यंग दिख रही है, अभी भी कमा रही है। He had always been a jealous man and he resented the attention his wife was getting. और इसी वजह से वो अपनी वाइफ से हमेशा बहुत जेलस रहते थे क्योंकि उनको बहुत अटेंशन मिल रहा है, क्योंकि वो बहुत ब्यूटीफुल थी, अच्छा वायलिन बजाती थी, पिकल बिजनेस उनका बहुत बूम पे चल रहा था। So he was always jealous of his wife. For him his retirement that was a constant reminder of his old age stung him deeply. अब क्योंकि वो रिटायर हो गए थे, तो रिटायर इंसान तब होता है जब वो बूढ़ा हो जाता है, तो ये रिटायरमेंट उनको बार बार याद दिलाता है कि मेरी ओल्ड एज हो गई है, मैं बूढ़ा हो गया हूँ। और यही चीज़ अंदर ही अंदर डीपली उनको बहुत स्टंग कर रही थी, यानी कि चुभ रही थी कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी वाइफ से मैं बहुत बूढ़ा दिखने लगा हूँ। ये इनसिक्योरिटी और जेलेसी आ गई थी उनके अंदर।
A man who was once so strong to beat down his wife with a brass vases was now put to stop by his young son. तो उनको लगता था कि मैं वो इंसान था, इतना यंग था, इतना स्ट्रांग था कि मैं अपनी वाइफ को हर दिन मारता था। आज मैं बूढ़ा हो गया हूँ, कमज़ोर हो गया हूँ, तो मेरा यंग बेटा जो चाकू है उसने मेरा हाथ मरोड़ दिया और बोल दिया कि अब मेरी माँ को कभी मत मारना, यानी मैं बूढ़ा हो गया हूँ, स्ट्रांग नहीं हूँ, यही यंग होता तो मैं अपने बेटे को भी मार देता। तो ये सारी चीज़ें कि मैं अब स्ट्रांग नहीं हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी वाइफ इतना कमा रही है और अभी भी यंग दिख रही है मुझसे, शी इज़ लुकिंग ब्यूटीफुल, और इतना पिकल फैक्ट्री डाल दी उसने अपनी, तो ये सारी चीज़ें जेलिसी और इनसिक्योरिटी उसके अंदर ला रही है और इसीलिए वो रिटायरमेंट को एक डिसऑनर, एक डिसरिस्पेक्ट समझ रहा है कि मुझे शर्मनाक चीज़ समझ रहा है अपने लिए। Okay, so children, here we come to the end of this session. I hope आपको summary and question and answers अच्छे से समझ आए होंगे। अगर यूट्यूब पे आपको इजीली वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जैसे ही वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा जहां पर आपको हॉर्नबिल का एक सेपरेट ऑप्शन और स्नैपशॉट्स का सेपरेट ऑप्शन गिवन होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको स्नैपशॉट्स की वीडियोस देखनी है तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट ऑफ वीडियोस आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मुझे फर्स्ट चैप्टर देखना है तो मैं इस पर क्लिक करूंगी एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। और एक और गुड न्यूज़ है हमारे पास कि Magnet Brains ने अपना हिंदी चैनल स्टार्ट किया है। So do not forget to subscribe our channel ताकि आपके फ्रेंड्स भी हिंदी में इजीली पढ़ सकें। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.